Hi everyone and welcome back to JK Exam Cracker. Guys, आप लोगों का जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था 6 मार्च को, उसका आंसर की आया था और जब जब आंसर की निकल के आया था तो कुछ बच्चों के जो आंसर थे, जब हम लोग बात करें कि आंसर की में कुछ ऑप्शन आपके सही नहीं दिए हुए थे, ठीक है, कुछ आपके जो आंसर्स उन्होंने बताए थे JKSSB ने, वो आपके सही आंसर नहीं थे। तो बच्चों ने रिप्रेजेंटेशन फिल किया था, तीन से चार दिन का आपको टाइम मिला था, तो आप ये मानो कि नियर अबाउट एक महीने के बाद उसका रिवाइज की जो है वो आपका निकल के आ रहा है। आपके टोटल आठ क्वेश्चन थे जिसके अगेंस्ट बच्चों ने स्टेप उठाए थे। जैसे दो क्वेश्चन आपके जो थे उनके जो रिवाइज आंसर है आगे हैं, जिनका पहले आंसर सी था बी हो गया है, और एक क्वेश्चन का आंसर बी था वो आपका सी निकल के आ गया है। तो आपके दो क्वेश्चन के आंसर चेंज किए गए हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ आपके जो दो क्वेश्चंस हैं जिसके आंसर बी और डी थे, उनमें रिवाइज आंसर की में दो ऑप्शन करेक्ट निकल के आ रहे हैं, ए बी और बी डी, ठीक है। इसके साथ साथ चार क्वेश्चन आपके जो हैं वो नलीफाई कर दिए गए हैं। नलीफाई करने का मतलब यह है कि आप ये मानो कि आपके जो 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 क्वेश्चन थे वो आपके सही नहीं थे एक तरह से आप ये मानो। अब नलीफाई क्या किया है कि आपके जो मार्क्स हैं वो आपके बन रहे होंगे वन वन सिक्स में से, क्योंकि चार क्वेश्चन नलीफाई हो गए हैं आपके। अब ऐसा नहीं कि सभी को चार नंबर मिल जाएंगे। इसका एक आप ये देख सकते हो कि सपोज आपके 90 मार्क्स निकल के आ रहे हैं आउट ऑफ 116 में से, तो आप 90 अपॉन 116 करोगे, मल्टीप्लाई बाय 120 करोगे, जो आपका आंसर निकल के आएगा वो क्या होगा, वो अब जब रिजल्ट आएगा उसमें आपको उतने मार्क्स जो हैं वो दिए हुए होंगे JKSSB के एंड से। अब रिवाइज आंसर किया गया है तो मेरे हिसाब से अब जो आंसर है, जो आपका जो रिजल्ट है इस एग्ज़ाम का, वो आपका जल्दी ही आ जाना चाहिए। तो guys, I wish you all the best, thank you so much, good bye and take care.